बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Class 7, subject science, chapter number 10, Sound Waves. आज हमने इसको स्टार्ट करना है। पेज नंबर है 114 और एक्सरसाइज है। फर्स्ट क्वेश्चन है, complete each of following sentences by writing correct term. Statement दी हुई है, आपने उसको बताना है किसके बारे में है या इसकी डेफिनेशन है, किसके, किसको बयान कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। तो वर्ड लिखना है। तो let's start it. First है जी the lower portion of transverse wave. Transverse wave का जो नीचे वाला पोर्शन है that is called trough. Next है जी द श्रिलनेस और ग्रेवनेस ऑफ साउंड। आवाज़ के जो भारी या बारीकपन होता है उसको हम क्या कहते हैं, pitch. The distance a wave covers in 1 second. एक सेकंड में जो, अ, अ, जो वेव है वो जितना डिस्टेंस कवर करती है that is called its speed. Fourth वाला है जी a compression and a rarefaction. Compression और रेयरफैक्शन मिलके क्या बनाते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव। ये इसमें आता है लॉन्गिट्यूडनल वेव। फिफ्थ और लास्ट जो पूछा हुआ है वो है जी a material thing through which wave travels. एक ऐसी चीज़ जिसमें से, अ, अ, जो, अ, वेव सफ़र करती है, वेव च-, चलती है, दैट इज कॉल्ड मीडियम। तो आंसर थे जी trough, pitch, speed, longitudinal wave and medium. आगे है जी ऑब्जेक्टिव में encircle the correct answer. Let's see. First वाला है जी when a wave travels through a medium. जब, अ, वेव जो है वो किसी मीडियम में से गुजरती है तो क्या होता है, particles are transferred from one place to another. तो पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। Energy is transfer from one place to another, energy transfer करती है। Particles and energy both are transfer, particles भी जाते हैं, एनर्जी भी जाती है, नथिंग हैपन या कुछ नहीं होता। तो बी ऑप्शन राइट है, सिर्फ और सिर्फ एनर्जी ट्रांसफर होती है एक जगह से दूसरी जगह जब वेव मूव करती है। बी ऑप्शन राइट है, energy is transfer from one place to another. फिर है जी सेकंड वाला the speed of sound in air. जो आवा-, जो साउंड की जो स्पीड है, आवाज़ की स्पीड है हवा में, वो क्या होती है, greater than that of light, light से ज़्यादा होती है। 100 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में हस-, अ, 100 किलोमीटर होती है। 100 मीटर्स पर आवर, एक घंटे में 100 मीटर होती है, या 330 मीटर पर सेकेंड। तो इसकी वैल्यू बिल्कुल एग्जैक्ट दी हुई है, 330 मीटर पर सेकेंड। बी ऑप्शन जो है वो राइट है, सॉरी डी ऑप्शन। थर्ड है जी a sound wave is a dash. Sound wave क्या होती है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। साउंड वेव ट्रांसवर्स वेव होती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है, स्टैंडिंग वेव होती है। तो साउंड वेव हमेशा लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है। बी ऑप्शन जो है वो राइट है। फोर्थ पूछा हुआ है जी objects that vibrate slowly have a pitch that is. अब जो ऑब्जेक्ट्स हैं जिनकी वाइब्रेशन, वाइब्रेशन ये होती है, एक होती है तेज और एक होती है आहिस्ता। जिनकी, अ, वाइब्रेशन आहिस्ता होती है उनकी पिच क्या होती है, हाई, लाउड, सॉफ्ट या लो, ऊंची, तेज, हल्की या कम, अ, तो इसका डी आंसर है राइट, कम होती है इनकी। ये थी चार। इसके बाद एक जी रह गया है नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 115 पे एक एमसीक्यू, वो देखते हैं। Sound waves travel more quickly through, जो आवाज़ की जो लहर है, आवाज़ की जो लहरें हैं वो बहुत तेज़ी से गुजरती हैं, किस में से? सॉलिड में से, गैसेस में से, स्पेस में से या लिक्विड में से। सॉलिड, गैसेस, लिक्विड, गैस और लिक्विड में से कम गुजरती हैं, खला में से वैसे ही नहीं गुजरती आवाज़, तो ये राइट ऑप्शन है जी सॉलिड ए वाला। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन भी हो गया, सेकंड भी हो गया। इसके साथ ही ना एट्थ क्वेश्चन जो है वो मैप दिया हुआ है, कंप्लीट द कॉन्सेप्ट मैप, ये कर लेते हैं, छोटा सा है, कुछ चीज़ें दी हुई हैं, कुछ मिसिंग है, वो हमने करनी है। तो साउंड है, साउंड की उसने बताया है जी ट्रैवल एज, साउंड किस तरह ट्रैवल करती है, वेव की शक्ल में, यहाँ पे आ जाएगा वेव। और आगे उसने बताया हुआ है कैरेक्टरिस्टिक्स या फैक्टर्स होते हैं, एक मीटर में होता है, एक हर्ट्ज में होता है और एक मीटर पर सेकंड में। अब जो मीटर में होता है वो होता है जी wavelength, L E N G G T H, length, wavelength, और हमारे पास होता है एम्पलीट्यूड। ये आवाज़ की जो खसूसियत है जिसको हम मीटर में रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको हम हर्ट्ज में करते हैं आवाज़ की खसूसियत उसको हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी, और जिसको हम मीटर पर सेकंड में करते हैं उसको हम कहते हैं जी स्पीड। तो ये था जी कॉन्सेप्ट मैप। Sound wave travel किस शक्ल में करती हैं, वेव की शक्ल में। साउंड की कैरेक्टरिस्टिक्स थी, तीन दी हुई थी, एक वेवलेंथ और एम्पलीट्यूड, एक फ्रीक्वेंसी और एक स्पीड। वेवलेंथ और एम्पलीट्यूड को हम मेजर करते हैं मीटर में या रिप्रेजेंट करते हैं मीटर से, फ्रीक्वेंसी को हम रिप्रेजेंट करते हैं हर्ट्ज से, और स्पीड को हम रिप्रेजेंट करते हैं मीटर पर सेकंड से। हमारा फर्स्ट, सेकंड और एट्थ क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो गया आज के लेक्चर में।